Hello dear students, welcome to my channel ZIATUTORIAL. इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 15 को सॉल्व करने जा रहे हैं, जो कि 11th एंट्रेंस का टेस्ट पेपर है और ये लास्ट ईयर का है, सेशन 2020-21। सेट ए का हमने फिजिक्स से शुरुआत की है, तो फिजिक्स का ये फिफ्टीन, फिफ्टींथ क्वेश्चन है। तो इसमें क्या दिया हुआ है कि an object is placed at the distance of 10 centimetre from a convex mirror of focal length 15 centimetre, find the position of the image. इसमें क्या दिया हुआ है, हमें ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस दी हुई है और focal length दिया हुआ है और हमें ये convex mirror भी दिया हुआ है। तो आपको याद होना चाहिए, याद नहीं होगा तो याद रखना पड़ेगा आपको कि convex mirror या convex लेंस दो का ही, दोनों का focal length जो होता है वो पॉजिटिव होता है। अगर दोनों कॉन्केव होंगे तो दोनों का focal length नेगेटिव होता है। तो यहाँ से focal length जो होगा हमारा वो पॉजिटिव होगा। और हमेशा याद रखना है आपको कि ऑब्जेक्ट की जो डिस्टेंस होगी यू से डिनोट करते हैं और वो नेगेटिव ही रखी जाती है, ठीक है, by the convention of the mirrors. तो हमारे पास ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दिया हुआ है, यू से डिनोट करते हैं और ये माइनस में लिखा जाएगा। focal length क्योंकि ये convex है तो हमारा प्लस फिफ्टीन सेंटीमीटर हो जाएगा। हमें पोजीशन बतानी है image की, तो जिसको हम वी से डिनोट करते हैं। तो इसको बताने के लिए हमें फॉर्मूला हमारे पास है जो कि होता है one upon V plus one upon U equal to one upon F, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है, मैं सीधे सीधे पहले अपनी आसानी के लिए फ़िलहाल इसको इधर से माइनस में ले आता हूँ और आगे इसको जब मैं एलसीएम में लूँगा तो यहाँ से मैं इसको कुछ इस तरीके से लिख सकता हूँ, है ना, मतलब इस तरीके से लिख सकते हैं। तो एफ यू को जब एफ से डिवाइड करेंगे तो यू ही तो बचेगा, यू यहाँ पे आ जाएगा। फिर एफ यू को यू से डिवाइड करेंगे तो एफ बच जाएगा जो कि माइनस में है, ठीक है। अब देखते हैं आगे, मैं सीधे सीधे पुटिंग करूँगा। यू जो कि दिया हुआ है माइनस टेन, तो माइनस टेन यहाँ पे लिखूँगा। एफ माइनस में चला गया है, है यहाँ पे पॉजिटिव और प्लस माइनस माइनस होता है ना, तो यहाँ पे ही आ जाएगा माइनस का fifteen divide by F into minus ten, ठीक है। और माइनस माइनस क्या होता है हमें मालूम है कि ये माइनस माइनस प्लस हो जाता है, ठीक है, एफ इंटू माइनस टेन। और इसको मैं फाइव को फाइव इंटू फाइव लिख रहा हूँ ताकि मैं आसानी से कैंसिलेशन कर सकूँ इनका। तो देखिए यहाँ पे क्या है, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा एंड फाइव टू ज़ा टेन होता है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। तो बचा यहाँ पे क्या, यहाँ पे बचा one upon V equal to one upon six. और फाइनली हम कह सकते हैं कि हमारा जो image की पोजीशन है वो सिक्स सेंटीमीटर में बनने वाली है। आपको क्रॉस चेक, क्रॉस चेक भी करना हो देखिए ये जो पोजीशन है ये पॉजिटिव में आ रही है और हमें पता है convex mirror जो होता है उसमें दो ही केस है एनसीईआरटी के अंदर और दोनों ही केस में क्या है, image वर्चुअल होती है, या वर्चुअल मतलब बिहाइंड द मिरर बनती है और वो पॉजिटिव से ही हम डिनोट करते हैं उसको, है ना। और सारी की सारी जो image का साइज़ होता है वो डिमिनिश होता है। तो ये बातें याद रखनी है, कहाँ पे हमें focal length पॉजिटिव रखनी है, कहाँ पे नेगेटिव रखनी है। तो बाकी की सारी जो भी वीडियो मैंने बनाई है, जो सॉल्यूशन मैंने दिए हैं, उसमें मैंने कंसेप्ट के साथ साथ बताने की कोशिश की है। तो इस तरीके से रिवीजन भी आपका हो जाएगा एंड बने रहिए और लगे रहिए, एंट्रेंस का पेपर होने वाला है। Then thanks for watching my videos.